चान्नी को रोकने के लिए एक बहुत ही शोकिंग प्लानिंग करने वाले हैं वो चान्नी के सामने मारिश प्रपूजल रखते हैं लेकिन चान्नी इस मारिश प्रपूजल को ठुकरा देती है वो शोक जरूर होती है लेकिन शादी के लिए मंजूर नहीं होती पर इस बार अत्वय ने भी ठान ली है कि चाहे जो भी हो वो चान्नी को रोकने के लिए इस बार हारेंगे नहीं इसीलिए उन्हों ने खसम खाली है कि वो चाननी को शादी के लिए तःयार करवाने में कोई खसर नहीं चोने वाले हैं अब देखना एंटरस्टिंग होगा कि यादस इस बार क्या प्लानिंग करते हैं और क्या चाननी वागे इस शादी के लिए मान जाहेंगी आपको क्या लिखता है कमेंड कीजिए और इस कहानी में और क्या होता है यह जाने के लिए सब्सक्राइब परे हमारा चानल टीवी प्राइम ठाइंग होगी